दोसो अगर मैं आपसी ये सवाल पुछूँ कि क्या आपने कन्नडा फिल्म इंडस्ट्री के तरफ से आने वाली फेल्म याने कि विश्नु प्रिया का ट्रिलर देखा है अगर आपने इस फिल्म के ट्रिलर को नहीं देखा है तो आप मेरे इस रियक्शन को देखिए और उसके बाद जाकर इस फिल्म के ट्रिलर को जरू देखिए जब आप इस फिल्म के ट्रिलर को देखोगे तो भीया ये ट्रिलर तो आपका दिल जरू जीतेगा और उसके साथ आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगा कि भाई बहुत जल्दी ही हो सकता है कि ये ख़वर हमें बॉलिवूड से मिल जाए कि इस फिल्म का रिमिक बॉलिवूड में बनने वाला है तो दोस्तो वाकई में बहुत ही प्यारा है बही या विश्नु प्रिया का ये ट्रिलर और भाई इस ट्रिलर के तो कुछ सौट में ही सुरू में मेरे दिल को जीत लिया है तो दोस्तो कैसा है विश्नु प्रिया का ये ट्रिलर चलिए समझने की कोशिस करते हैं इस छोटे से रियक्शन के माद्यम से हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ नरेंदर और मैं आपके लिए लिख रहा हूँ और एक खास रियक्शन जो की जुड़ी विया कंड़ा फिल्म इंडश्री के तरफ से आने वाली फिल्म है आने की विश्नु प्रिया के ट्रेलर के रियक्शन से तो दोस्तो इससे पहले कि मैं इस फिल्म के ट्रेलर का रियक्शन आप लोगों के सामने रखूँ कि उससे पहले मैं आपको बता दू कि भी है इस फिल्म को किसने डिरेक्ट किया है तो दोस्तो इस फिल्म को डिरेक्ट किया है वी के प्रकास नहीं है और इस फिल्म में नदर का ट्रिलर जिस तरीके से हम लोगों के सामने रखा गया है उसमें ये बात बताने की कोशिश की गई है कि भीया प्यार में कितनी गहराई होती है और भाई जब भी इस प्यार का बहिशकार समाज करता है तो उसके खिलाफ प्यार करने वाले किस तरीके से अपनी आवाज को उठाते हैं वो दिखाने की कोशिश की गई है इस फिल्म के ट्रिलर में यानि कि विया सुरवात में हमें हसी वादियों से होते हुए एक सड़क नजराती है जिस पर एक बंदा अपने बाइक से जा रहा होता है और कई सारे खुबसूरत विज्वल हम लोगों के सामने आते हैं जिसमें हम ये बात देखते हैं कि भाई श्रेस और प्रिया का प्यार जो है वो परवान चड़ रहा है और उसके बाद अचानक फिल्म में ये बात हमें देखने को मिलती है कि भाई इन दोनों के प्यार के खिला वाली हैं तो दोस्तों वाकई में फिल्म का ट्रिलर बहुत ही बहतरीन है और भाई जब भी कंडड़ा फिल्म इंड़स्ट्री की तरफ से कोई नई फिल्म आती है तो भी या उसका ट्रिलर तो मैं जरूर देखता हूँ और उस फिल्म को भी देखने की कोशिस करता हूँ क् किसी में राज करने का दम है ना भाई तो वो संदल वोड इंडस्ट्री को ही है यानि कि संदल वोड की आने वाली फिल्मों की हम जितनी भी तारीब करें वो कम है और वो अपने फिल्मों को जिस तरीके से हम लोगों के सामने प्रेजेंट करते हैं न उनका प्रजेंट करने का तरीका बहुत ही यूनिक होता है यानि कि प्यार को दिखाना है तो भाई हसीन वादियों को किस तरीके से आप लोगों के सामने रखना चाहिए भाईया अब हमें सीखना चाहिए संदल वोड इंडस्री से और उसके बाद अगर भाई action movies दिखाना है तो भीया हमें देखना चाहिए KGF का चैप्टर टू तो दोस्तो आने वाले दिनों में कनड़ा फिल्म इंडस्री ये बात तो मैं आप लोगों को लगातार कहता हा रहूंगे भीया ये राज करेगी इंडस्री पूरे इंडिया पर और भाई ये फिल्म भी बहुत ही प्या तो भीया इस फिल्म का हिंदी वर्जन हम लोगों के सामने नहीं आने वाला इसके हिंदी वर्जन का हमें इंतजार करना होगा जब इसका डव वर्जन हम लोगों के सामने आ जाए क्योंकि भीया मुझे तो उम्मीद है कि ये फिल्म सायदी मेरे शहर में रीज हो पाया और बाई इस फिल्म को देखने के लिए काफ़े मेहनत मुझे करनी पर सकती है तो दोस्तों आप अपने कमेंट के मादम सब्सक्राइब कि आपने विष्णू प्रिया का ये ट्रिलर देखा के नहीं और अगर आपने देख लिया है तो भीया क्या लगता है इस फिल्म की कहानी कैसी होगी क्योंकि अंत का जो लास्ट शॉट है न वो मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूज कर गया क्या ये आरेक्स हंड्रेड वाला प्लॉट है क्या क्योंकि लास्ट शॉट में हम देखते हैं कि यह जो जावा बाइक है वो खाली सड़क पर खड़ी है जंगलों के बीच में तो बॉलिवूट से जुड़े और भी कई सारे ख़बरों को जाने के लिए हमारे चैनल वार्ण जेक्शन को लाइक स्ब्राइब करना ना बुलीगा और हमाने अबडेट्स को जाने के लिए बेल आइकन को जर्द भाईएगा